तो असलाम एलेकों हाई गड़ी दिस गुले जारा एंड वाचिंग गुल्स कोकिंग आज मैं फालसे के शर्पत बनाने लगी हूं क्योंकि आज इसको फाल्से का सीजन है तो इसलिए फाल्से का जो शर्पत है बहुत ज़्यादा फाइदा मन भी है तो इसको मैं एक तरीके से बना रही हूँ कोई ब्लेंडर हमें यूज करने की इसमें जरूरत नहीं पड़ेगी इसके लिए मैंने क्या किया है कि मैंने 2 जौताइब करते हैं इसपर इसमें अधर नहीं करते हैं तो आप शुगर अधर करना चाहते हैं तो आप शुगर एड़ कर ले मैंने यह गुलुकॉस सीरप बनाया हूआ है इसको कॉन सीरप भी कहते हैं ठीक है और यह बहुत सी चीज़ों के लिए यूज हो सकता है और इस आपको जितना मीठा चाहिए आप उसकी अंदर इतनी शूगर एड़ कर सकते हैं कोई hard and fast रूल नहीं और साथ में मैं 1 टेबल स्पून जो है वो नमक भी यूज़ कर रही हूं आप काला नमक भी यूज़ कर सकते हैं हाँ अब हम यह करेंगे हलका सा फ्लेम हमने जलाना है ठीक है low flame के उपर हमने पानी रख देने और पानी इतना हो के मतलब निम गरम हो कि आपकी finger जो है वह अंदर आसानी से जले जाए जले ना फिर फ्रहां यह फाल से इसके अंदर शामिल कर देंगे और तक्रीबन हम तेनर थे बार्ट मिणट शुर्ड पानि तक इसमीन से इस हम only dal दो टूर्ग-व््न अंदर ऐल्ग-धार वीन छो ते बारРЕ, बार थे बार हे हम अदिन से युर्ड-षनार फ्लेम ज़े मां ळांगे आपने, थे लिए पाने बिल्कूल भी गरनी यह देखें इसके अंदर फिंगर मेडी जा रही है इस तरह का होना चाहिए अब हम फ्लेम बंद कर देते हैं आप मैंने एक प्लास्टिक अबाल ले लिए और मलमल का कपड़ा ले लें जरा पतला होना चाहिए असानी से स्ट्रेइन होगे कोई blender वरी दिकत नहीं है कि blender को दोना पड़ेगा या blender को सास करना पड़ेगा असानी से आप इसमें बना सकते हैं अब आपने इसे इतना निचोड़ने कि इसका सारा juice अच्छी तरह से निकल जाए यह देखें हाथ की मदद से ना इसे आपने करने है यह देखें इस तहां के यह रहेगे देखें इसमें इच्छी तरह से रस हमने निकाल लिए अब हम इस पानी में टू से थ्री पिंच जो है ब्लैक पेपर एड़ करेंगे अब हम जो है वह मैंने जग में तो निकाल लिए लेकिन अब हम ग्लास को भी करते हैं जरा डेकुरेट ग्लास को इस तरह से डेकुरेट करेंगे लीमू का एक पीस लेके आप इस तरह से लगाएं लगा लिए अच्छी तरह से आपने लगाना है और यह मैंने नमक लिए है यह नमक लिए है मैंने इसमें हम इस तरह से रखेंगे और यह देखें किता जबर्दसा बन गया इसी तरह हम दूसरे वाले का भी बना लेंगे अब गिलास की मनदा से हमें इत्यास से टालेंगे कि यह हमारी डेकुरेशन ना खराब हो अब बंजाईश रखेंगे आइस क्यूब टाल लेंगे करेंगे और अपने कमेंट्स की जएगा सबसे ज्यादा मज़े की बात इसमें ज्यादा बर्दन भी नहीं बर्दसाइगे और यह आपको ब्लेंड करेंगे उसके पाने निकालेंगे तो बड़ा आसा तरीका है आप इसे यूस करें और एंजॉय करें समर ट्रिंक है बहुत ज्यादा फाइदा बंद है अगर यह रैस्बी पसंद आई है तो हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब भी करें और इसे शेयर भी करें अलगरा आपको और आपकी अहले खाना को हर किसम की बिमारी और दुख से दूर रखे एंड थैंक्स वार व